नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं GO vlogs और मैं हूं आपके साथ भास्करानंद डोभाल। एक मेल हथेली हमारे सामने है। आपका सवाल है कौन सा बिजनेस सूट करेगा मुझे। आप इन चीज़ों को देखिएगा, सबसे प्रबल आपको कौन दिखाई दे रहा है। आप अंगूठे के नीचे का भाग देखें, जिसको हम शुक्र का पर्वत कहते हैं, वीनस का माउंट कहते हैं। ये पर्वत अपनी उत्तम अवस्था में है, सुंदर अवस्था में आपके हथेली में दिखाई दे रहा है। अगर इसके अनुसार हम करियर देखें, बिजनेस देखें, तो ये बता रहा है कि रेडीमेड कपड़ों का कारोबार आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप रेडीमेड कपड़ों का कारोबार करते हैं तो आपके लिए अति उत्तम रहेगा। या तो ब्यूटी इंडस्ट्री में आप करियर बना सकते हैं, या तो कला संबंधी कोई कार्य कर सकते हैं, या सजावट की चीज़ों संबंधी कोई कार्य आप कर सकते हैं। अगर आप विज्ञापन का काम करते हैं तो आपके लिए अति उत्तम रहेगा। सोना चांदी का काम कर सकते हैं तो आपके लिए उत्तम रहेगा। ये जो चीज़ें हैं, रेडीमेड कपड़ों का कारोबार, ब्यूटी इंडस्ट्री, सजावट की चीज़ें, विज्ञापन की चीज़ें, या सोना चांदी का व्यापार, कपड़े संबंधी व्यापार, ये आपके लिए शुक्र की तरफ से एक सौगात है, बहुत अच्छा रहेगा और कामयाबी आपको मिलेगी। ये आपका शुक्र बता रहा है। और देखिएगा दूसरी तरह से हम देखें तो शुक्र जो है सुखों का कारक है। आपकी हथेली में बहुत सुंदर है, इसको कला के लिए जाना जाता है, इसको सौंदर्य के लिए जाना जाता है, सुंदरता के लिए जाना जाता है, एक सुखद जीवन के लिए जाना जाता है। इस तरह से पुष्ट आपकी हथेली में बहुत शुक्र जो है सुंदर रूप में है, उभरा हुआ भी दिख रहा है, सुंदर भी दिख रहा है, तेजोमय अवस्था में भी है। तो आप भी तेजस्वी होंगे, आपकी पर्सनैलिटी भी, जो व्यक्तित्व है वो भी बहुत सुंदर होगा। सुंदरता है, आकर्षण है, आपके अंदर निहित है और हर परिस्थिति को हैंडल करने की क्षमता है। अपने को सज संवर कर रखना, अपनी जो है पर्सनैलिटी पर ध्यान देना, अपने को मेंटेन रखना, नई चीज़ों के प्रति रुझान होना, भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ आकर्षित होना, ये शुक्र आपको देता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। शुक्र आपकी हथेली में उठा हुआ है, शुक्र आपकी हथेली में जो है सुंदर स्थिति में दिखाई दे रहा है, ये बेहतर स्थिति में है। आने वाले समय में आपके पास इस शुक्र की वजह से ग्लैमर रहेगा, चमक होगी, नाम और यश होगा और निश्चित रूप से चकाचौंध रहेंगे।
हाँ, कोई भी व्यापार आप करें, ये जो अनामिका उंगली है इसके नीचे का जो ये भाग है, जब तक ये ऊर्जा प्रोवाइड नहीं करेगा तब तक आपके प्रयास पूर्ण रूप से फलित नहीं होंगे, सफल नहीं होंगे। यहाँ पे इस समय जो है आपका सूर्य बहुत ज़्यादा लो स्थिति में है, ऊर्जा विहीन है, ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर पा रहा है, जिसके कारण आप जो प्रयास कर रहे हैं वो पूर्ण रूप से सफल नहीं हो पा रहे हैं। आप के अंदर जो क्वालिटी है, आपके अंदर जो योग्यता है, चीज़ें उस तरह से उभर कर नहीं आ रही है, निखर कर के नहीं आ रही हैं। आप व्यापार की तरफ ऐसे में अगर जाते हैं, चाहे आपका बुध कितना सुंदर स्थिति में हो जैसा है, चाहे आपका जो है शुक्र कितना बलिष्ठ स्थिति में है जैसा है, लेकिन ये भाग ऊर्जा नहीं प्रदान कर रहा है तो व्यापार में वो विस्तार नहीं मिलने वाला है, वो फैलाव नहीं मिलने वाला है जो वास्तव में मिलना चाहिए। चलेगा तो सही, क्योंकि ये ग्रह बहुत अच्छे हैं, व्यापार का ग्रह भी अच्छा है, ये शुक्र का ग्रह भी अच्छा है, चलेगा। लेकिन एक ब्रांड बनकर, एक पहचान बनकर उभरना, एक विस्तार और फैलाव होना, वो चीज़ नहीं होती है। ऐसे में व्यक्ति नौकरी करता है तो वो ग्रोथ नहीं मिल पाती उसको, जिसके लिए उसने अपने आप को जो है समर्पित कर दिया हो। एक सहजता से, एक सरलता से वो रास्ता नहीं मिल पाता है जिस रास्ते पे स्मूथली व्यक्ति चले, स्मूथ तरीके से चले और सुंदर तरीके से जो है जीवन में आगे बढ़े। इसका मतलब क्या है? आपका जो भीतरी सूर्य है वो परस्पर ढंग से ऊर्जा नहीं प्रोवाइड कर पा रहा है और आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में नहीं है, जिसके कारण कहीं ना कहीं शारीरिक स्वास्थ्य, खुशहाली, उत्साह, ऊर्जा, इन चीज़ों की हल्के रूप में चिंता आपको करनी पड़ रही है। अब क्या करना चाहिए जिससे क्या हो? देखिएगा, अगर आप सूर्य क्रिया करते हैं या सूर्य की पूजा करते हैं, और ज़्यादातर प्रभावी जो है सूर्य क्रिया रहती है, पूजा का परिणाम मिलता है, बहुत अच्छा मिलता है, लेकिन एक आयुर्वेदिक दवाई की तरह, मानी जड़ से जो है ये नेगेटिव प्रभाव को ख़त्म कर लेती है, लेकिन आयुर्वेदिक दवाई की तरह जो है फ़ायदा काफ़ी लेट मिलते हैं। लेकिन सूर्य क्रिया एक प्रैक्टिकल क्रिया है, इसके परिणाम जादुई तरीके से मिलते हैं और काफ़ी कम समय में मिलने शुरू हो जाते हैं।
अगर आप सूर्य क्रिया करते हैं क्या होगा? शारीरिक स्वास्थ्य है, खुशहाली है, उत्साह है, ऊर्जा है, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। ये चीज़ें निश्चित रूप से हमेशा आपके साथ रहेंगी। आपके शारीरिक चक्कर सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में हो जाएंगे तो आपकी शारीरिक सेहत बहुत अच्छी होगी, बेहद अच्छी होगी। आपका जो मानसिक संतुलन है वो परफेक्ट हो जाएगा। आपका जीवन सहजता से चलेगा, ये निश्चित है। देखिएगा, सूर्य क्रिया का जो मतलब है वो है आपके भीतरी सूर्य को जागृत करना, क्योंकि आपके अंदर भी एक सूर्य है, एक सूरज है, वरना आप अपने शरीर का तापमान कायम नहीं रख पाते। तो ये सूर्य है। सूर्य बहुत चीज़ों का कारक है और सबसे बड़ी चीज़ है सूर्य है ऊर्जा का कारक, सूर्य है यश का कारक। आपके जीवन में ना नेम फेम जो आपको मिलता है, जो आपके जीवन में सफलता आपको मिलती है, वो सूर्य के कारण मिलती है। अब यहाँ पे एक देखिएगा, भाग्य का भी अपना रोल होता है। जो मिडिल फिंगर है आपकी, उसके नीचे का ये जो भाग है ये शनि का स्थान है, रहस्यमय ग्रह है। और जब ये इस प्रकार से यहाँ पे उभर कर आ जाता है तो जीवन में गंभीर व्यक्तित्व तो देता है, जो अच्छी बात है, लेकिन थोड़ा सा सुबह उठने में कई लोगों की हथेली में जब ये उठता है तो सुबह उठने में आलस्य की प्राप्ति करवाता है, आलस्य आने बैठ जाता है। लेकिन जब व्यक्ति बिस्तर छोड़ दे तो फिर वो आलस्य भग जाता है, दोबारा बिस्तर में नहीं लेटता है, लेकिन थोड़ा सा आलस्य देता है। कई बार ये ऐसी स्थिति आने पर बेवजह की चिंताएं व्यक्ति को देता है या कुछ ऐसी वजहें बना देता है जिसके कारण लगातार चिंता की अवस्था आई या व्यक्ति कुछ न कुछ जो है जीवन में बहुत ज़्यादा सोचता रहे, उस चीज़ का हल, उस चीज़ का रास्ता नहीं निकल रहा हो, इस चीज़ को ये देता है। ये इस प्रकार से बहुत ज़्यादा बैठ जाए तो कामों में अड़चन आना, कामों कार्यों में विलंब होना, सही से डिसीजन नहीं ले पाना, कन्फ्यूजन की स्थिति आना, इस चीज़ को दिखाता है। ऐसे में ज़्यादा संभावना रहती है कि व्यक्ति इस्तेमाल होता है, लोग अपना काम निकलवा लेते हैं और कई बार इस्तेमाल करके धोखा दे देते हैं, या कई बार ऐसे में व्यक्ति दुखी सा हो जाता है, जीवन में सब कुछ होते हुए भी खुशियों में थोड़ी सी कमी देखने को मिलती है अगर ये भाग ऐसा हो। तो इन दोनों का आपको क्या करना है, उपाय करना है। इसके लिए आपको सूर्य क्रिया करनी है, ठीक है ना, और इसके लिए आपको शनि का रात्रि का उपाय करना है।
और निश्चित रूप से शुक्र संबंधी आप काम करें, जो भी मैंने गिनाए हैं उनमें आपको कामयाबी निश्चित मिलेगी, वो काम आपको सूट करेंगे निश्चित रूप से, लेकिन इन दोनों ग्रहों के मजबूत होने पे। बाकी तो आपका बुध बहुत सुंदर है, यहाँ पे देखेंगे बुध ऊपर की तरफ रेखाएं सुंदर रूप में जा रही हैं। आपके अंदर बुध के कारण सेवा भाव है, आपके अंदर बुध के कारण व्यापारिक गुण है बहुत अच्छी मात्रा में। आपके अंदर बुध के कारण जो कम्युनिकेशन स्किल्स है, जो सेल्स मार्केटिंग के गुण हैं, वो अपनी निखारतम स्थिति में है, उच्चतम स्थिति में है। बहुत सुंदर आपके अंदर उसके गुण हैं, उसकी काबिलियत है। और एक से ज़्यादा भाषाओं के ज्ञाता भी होंगे, चाहे वो क्षेत्रीय भाषा हो, चाहे वो इंटरनेशनल भाषा हो, उसकी ज्ञाता भी है, उनकी समझ भी है आपको। जीवन के अंत तक पैसा आप अर्जन करते जाएंगे, ये इस बात का द्योतक भी है। और अगर हम यहाँ पे बुध देखें, अत्यंत श्रेष्ठ स्थिति में है, उभरा हुआ है सुंदर रूप में, यकीन मानिएगा। और अपने जीवन में प्रैक्टिकल रूप से देखिएगा, अगर आपका सूर्य और शनि थोड़ा सा भी भव्य अवस्था में आते हैं, थोड़ा सा भी, तो जिस काम में हाथ डालेंगे उसमें पूरी सफलता अर्जित करने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, अर्जित करेंगे। जो आप हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझते हैं न और समझने की कोशिश करते हैं न अपने जीवन में, वो इसी बुद्ध की वजह से करते हैं। जो आप अपने जीवन काल में योजना बनाकर चलते हैं न, ये गुण इस बुद्ध की वजह से है। जो कार्य आप प्रारंभ करते हैं और कोशिश करते हैं अधूरा ना छूटे, उसे पूरा अवश्य करें और करने की भरपूर कोशिश करते हैं, ज़्यादातर करते हैं, वो इस बुद्ध की तरह के कारण है। आपकी हथेली में वास्तव में देखा जाए तो बुध का जो पर्वत है, मरकरी का जो माउंट है, वो सही रूप से विकसित अवस्था में है और इसके कारण आप मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में माहिर हैं। सामने वाले को किस प्रकार से प्रभावित किया जाए, किस प्रकार से प्रभावित करना है, ये आप अच्छी तरह से जानते हैं। और जो व्यापार में विशेष सफलता आपको मिलने वाली है, सूर्य और शनि के थोड़ा सा भी भव्य होने पर, वो बुध के कारण मिलेगी।
बुध का पर्वत विकसित है, आप देख ही रहे हैं। बुध का पर्वत एक सुंदरतम एक रंगत लिए हुए है और इसको दबाएँ तो लचीला भी है। अगर शानदार तरीके से हम इसको दबाते हैं तो कहीं ना कहीं लचीला भी है, ठीक समय की तलाश भी है और समय का पूरा उपयोग करने में दक्षता भी आपको हासिल है बुध के कारण। अपने को व्यक्त करने की क्षमता है, अपनी बात को किस प्रकार से रखा जाए, कौन सी बात को कहाँ पर रखा जाए, किसके सामने कौन सी बात रखनी है, कब उसका सही समय है, ये आप जानते हैं। ये बुध के कारण आपके अंदर है। और वाणी की शक्ति एक दूसरे को आकर्षित करने वाली जो आपके अंदर है ना, और हमेशा बनी रहेगी, ये बुध के कारण है। जब भी बुध आपका लो दिखाई देने बैठ जाए, जब भी बुध थोड़ा सा कमजोर दिखाने बैठ दिखने बैठ जाए, तो हरी सब्जी है, हरी दालें हैं और जो है हरे फल हैं, उनका सेवन करना शुरू कर दें। जहां ये आपका व्यक्तित्व को निखार करके रखेगा, संपूर्ण व्यक्तित्व को बदल करके रखेगा, वहां भौतिक सुख सुविधाएं जीवन में बढ़ती जाएंगी और आपका जीवन एक लग्जरियस की तरफ जाएगा। बुध आपका बहुत अच्छा है, बहुत सुंदर है। लेकिन थोड़ा सा देखिएगा, यहां पे चंद्रमा जो मन का कारक है, हल्का सा अनबैलेंस हो रहा है, हल्का सा। और ये वर्तमान में थोड़ा सा जो है कहीं ना कहीं क्या कर रहा है, मन को गड़बड़ कर रहा है। कहीं ना कहीं कई टाइम ये मानसिक परेशानी दे रहा है आपको, कई बार कहीं ना कहीं भावुकता दे रहा है या इमोशनली हल्का परेशान करता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। कई बार ऐसी स्थिति ये दे देता है कि मन अच्छा नहीं रहता है। कई बार अगर ये ज़्यादा हो जाए तो नींद आने में दिक्कतों का सामना ऐसे व्यक्ति को करना पड़ता है। इसके लिए क्या करना चाहिए, देखिएगा, एक सरल तरीके से हम अगर इस पे प्रकाश डालते हैं और जानने की कोशिश करते हैं तो ये सत्तर परसेंट हमारे जीवन को बदलने की क्षमता रखता है। ये जल तत्व का मालिक है और जल में क्या क्या है, ऑक्सीजन जल में है, आपका जो है जीवन का प्राण जल में है, हवा पानी सब कुछ जल में है और ये जल तत्व का मालिक है। सत्तर परसेंट हमारे जीवन को बदलने की क्षमता रखता है। लेकिन क्या है, भगवान शंकर के गण हैं ये। तो भगवान शिव की पूजा करने पर विधिवत जो इसका प्रयोग है, जिसमें चंद्रमा की भी पूजा होती है, अगर वो आप करते हैं तो चंद्रमा आपका मजबूत होगा। और जब किसी का मन मजबूत होता है तो व्यक्ति का कॉन्फिडेंस लेवल अपने अच्छे स्तर पे रहता है। व्यक्ति का शरीर का हार्मोनल सिस्टम बहुत बढ़िया हो जाता और व्यक्ति क्रिएटिव ज़्यादा रहता है। और ऐसी स्थिति जब आती है तो मन की जीत तो संसार जीत लेता है व्यक्ति, और मन के हार तो संसार को हार लेता है व्यक्ति। ये चीज़ होती है। तो आपकी हथेली का यहाँ पे इस प्रकार से जो है चीज़ें दिखाई पड़ रही हैं। अब ध्यान से देखिएगा, थोड़ा समझने की यहाँ पे कोशिश करिएगा। देखिएगा, कलाई के क्षेत्र पे चलते हैं। ये कलाई का क्षेत्र है आपका, और यहाँ पे दिखाई दे रही है सिर्फ एक रेखा ज़्यादातर। ये रेखा और धीरे धीरे भव्य होती हुई दिख रही है, माने जैसे जैसे समय बढ़ रहा है ये भव्य होती हुई दिखाई दे रही है। और ये जो सबसे ऊपर वाली रेखा है, यही सबसे ऊपर वाली रेखा होती है, और यही रेखा सबसे महत्वपूर्ण मणिबंध रेखा होती है। इसी रेखा के ऊपर निर्भर करता है कि हमारे हाथ की बाकी रेखाएं कितनी प्रबल हैं और उनका क्या प्रभाव हमारे जीवन पे पड़ रहा है। ये जितनी साफ सुथरी होती जाएगी, जितनी गहरी होती जाएगी, जितनी सीध में आती जाएगी, ये उतनी ही उत्तम प्रभाव आपके जीवन पर देती जाएगी और बहुत अच्छी स्थिति में आ रही है। ये जितनी साफ सुथरी हो और जितनी साफ सुथरी आपको दिखने बैठ जाएगी, आप स्वास्थ्य के मामले में ही उतना ही अव्वल होते जाएंगे, मानी आपका स्वास्थ्य उतना ही बेहतर होता जाएगा। आपका स्वास्थ्य काफ़ी सुदृढ़ होने की संभावना को ये बता रहा है। काफ़ी आकर्षण वाला व्यक्तित्व आपका रहने वाला है। जहां स्वास्थ्य सुदृढ़ रहेगा, वहीं जो व्यक्तित्व है वो बहुत ज़्यादा आकर्षण वाला रहने वाला है इस एक रेखा की वजह से। ये रेखा जितनी स्पष्ट, जितनी साफ सुथरी दिखाई देने लगी, और जैसा आप देख रहे हैं आपकी जीवन की रेखा भी साफ सुथरी स्थिति में इसमें ये कहीं ना कहीं मिलती हुई दिखाई दे रही है, इसमें मिल रही है, टच कर रही है। ये तो सोने पे सुहागा है। आने वाले समय में जितना ये दोनों चीज़ें स्पष्ट होती जाएंगी, स्वास्थ्य के मामले में समझ लीजिएगा आप बहुत कम बीमार होंगे। और जो व्यक्ति की मृत्यु होती है वो स्वाभाविक होती है, और ज़्यादातर मामले में क्लासिकल बुक कहती हैं, लोगों का अनुभव कहता है कि ऐसे व्यक्ति सौ साल क्रॉस करके उसके ऊपर जीते हैं। क्यों? क्योंकि ऐसे लोगों का स्वास्थ्य अति उत्तम होता है। इनके शरीर के सारे ऑर्गन्स, सारे सारे बॉडी पार्ट्स इतने अच्छे और इतने सॉलिड होते हैं। साथ ही साथ ऐसे लोग पूरे जीवन भर अनुशासित रहते हैं।
और ये मणिबंध जितना साफ है और ये रेखा जितनी क्लियर होती जाएगी, ये रेखा जितनी स्पष्ट इसमें मिलती दिखती जाएगी, आपका जो सिक्स सेंस है वो उतना प्रभावी रहेगा, उतना अच्छा रहेगा। सिक्स सेंस भी आपका जो है बहुत प्रबल स्थिति में आता हुआ दिखाई दे रहा है। अत्यंत श्रेष्ठ है, नारायण की कृपा है। आने वाला समय बहुत बेहतर है जिस प्रकार से हाथ की रेखाएं हैं। अब थोड़ा सा जो है एक दो रेखाएं और देखें और फिर पूरे हथेली को देखते हैं। यहाँ पे देखिएगा बड़ा सुंदर तरीके से ये आपकी रेखा कहीं ना कहीं बृहस्पति को टच करती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन बृहस्पति पे पूरी नहीं पहुंच रही है। ऐसी स्थिति जब होती है तो सुबह उठते ही तीन जगह ध्यान जाता है। एक तो सुबह उठते ही पैसों की तरफ ध्यान जाएगा, पैसों का मैनेजमेंट कैसे किया जाए, पैसे कैसे जो है अर्जित किए जाएं। दूसरी, अपनी फिजिकल बॉडी की तरफ ध्यान जाएगा, अपने को मेंटेन कैसा रखा जाए, अपनी पर्सनालिटी पर कैसा ध्यान दिया जाए, अपने को सज संवर कर कैसा रखा जाए। और तीसरा, कहीं ना कहीं कामुकता पे ध्यान जाता है। यही ये रेखा टच करके बताती है। लेकिन आप देखिएगा एक रेखा जो है यहाँ से लेके इस पे मिल रही है पूर्ण रूप से, इस प्रकार से, और यहाँ पे एक विष्णु का सिंबल बन रहा है। निश्चित रूप से जहां मां पार्वती और भगवान शिव की आपके ऊपर अनन्य कृपा है, उनका प्रसाद आपको प्राप्त है, वहीं आपके जो इष्ट देव हैं वो भगवान नारायण हैं और आपके ऊपर साक्षात परब्रह्म स्वरूप वैकुंठ धाम के स्वामी भगवान बद्री विशाल जी की विशेष कृपा है। अगर आप अपने जीवन काल में, जो जीवन काल बचा हुआ है, अगर अच्छे कार्य करेंगे और अच्छी राह पर चलेंगे, निश्चित मानेगा नारायण की कृपा से, वो वैकुंठ धाम बद्री विशाल जी की कृपा से हर काम में अवश्य सफलता मिलेगी, चाहे वो देर से मिले, लेकिन नारायण की इतनी कृपा है कि हर कार्य में आपको सफलता मिलेगी और आपको हराना आपके विरोधियों के लिए संभव नहीं होगा। इसके अलावा आने वाले समय में आप समाज में खूब लोकप्रियता और सम्मान पाएंगे। क्यों? क्योंकि अगर विष्णु का तिलक हो हथेली में, विष्णु का सिंबल हो हथेली में, तो ऐसे लोगों को अत्यंत भाग्यशाली माना जाता है। एक सावधानी जरूर रखनी है, अपने स्वार्थ की पूर्ति के लिए, अपने परिवार के स्वार्थ की पूर्ति के लिए या अपने स्वार्थ को सिद्ध करने के लिए गलत कार्यों को तिलांजलि देना है। अगर व्यक्ति गलत कार्य करता है, गलत तरीके से अपनी स्वार्थ की पूर्ति करता है, फिर नारायण जी इसको रसातल में डालते हैं। फिर उनको, जिसको नारायण ने रसातल में डाला हो, उनको उबारना किसी भी व्यक्ति के या किसी भी शास्त्र के बस में नहीं है। स्वयं नारायण की कृपा हो तभी उबर सकता है। ये हथेली का विष्णु का तिलक अत्यंत श्रेष्ठ है। अब यहाँ पे जो है आपकी मस्तिष्क की अगर रेखा देखी जाए तो इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है। ये भी अत्यंत श्रेष्ठ है। बौद्धिक स्तर आपका उत्तम किस्म का है, एक विवेकवान व्यक्तित्व आपका है और अपने विवेक से आप हर समय कुछ ना कुछ सकारात्मक सोचते रहते हैं, जीवन काल के लिए योजनाएँ बनाते रहते हैं और जिस भी क्षेत्र में काम करते हैं अपने मन मस्तिष्क का, अपने दिमाग का ज़्यादा प्रयोग करते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दो मुखी हो रहा है, कहीं ना कहीं मन में विचार है, प्रयास है एक से ज़्यादा स्रोतों से अर्थोपार्जन करने का, और उसकी कल्पनाएँ सोचने की शक्ति भी बहुत तीव्र मात्रा में आपके अंदर है। यहाँ पे देखिएगा, ये रेखा इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है और सीधा मणिबंध पे जा रही है। जीवन की रेखा है। ऐसे लोग, एक तो मैंने जो देखा है, अपने जन्म स्थान से दूर ज़्यादा उन्नति करते हैं, जन्म स्थान में बहुत ज़्यादा उन्नति नहीं कर पाते हैं, ये फैक्ट है। दूसरी बात, अगर जीवन रेखा ऐसी हो, व्यक्ति निरंतर जीवन में उन्नति तो करता है, लेकिन उतार चढ़ाव भी साथ साथ में चलते हैं और कई बार ऐसे व्यक्तियों को अस्थिरता का सामना भी करना पड़ता है। लेकिन कर्म श्रेष्ठ करते हैं, अंत में जो है मोक्ष की प्राप्ति ऐसे लोगों को मुक्ति की प्राप्ति, एक सिद्ध जन की तरह, एक महात्मा की तरह, एक जो है परब्रह्म स्वरूप व्यक्ति की तरह, गुरु की तरह इनको मुक्ति या मोक्ष की प्राप्ति होती है, जिसे परिनिर्माण कहा जाता है। जीवन का जो अंतिम उद्देश्य और सत्य उद्देश्य होता है मुक्ति की प्राप्ति करना, वो इनको प्राप्त हो जाता है। ये आपकी हथेली की सर्वश्रेष्ठ रेखा है। अब यहाँ पे देखिएगा, अंत में यहाँ पे इस प्रकार की जो है चिन्ह बनता हुआ दिखाई दे रहा है और ये क्या है, ये राहु का, ये केतु का भाग है। केतु पे मत्स्य का अवतार, इस बात का द्योतक है कि आप धार्मिक प्रवृत्ति के व्यक्ति हैं। जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ रही है, वैसे वैसे अध्यात्म के क्षेत्र में भी आप विकास कर रहे हैं।
और आपको कहीं ना कहीं चाहे छोटी यात्राएँ हों चाहे बड़ी यात्राएँ हों, उनको करने का मौका भी जीवन काल में मिल रहा है, इसकी संभावना ज़्यादा है। पैतृक संपत्ति होगी तो उसका लाभ आपको अपने जीवन काल में मिलेगा। और कहीं ना कहीं जो छठी इंद्री है वो प्रभावित रूप से विकसित होते हुए यहाँ पे दिखाई दे रही है। भविष्य में क्या घटित होने वाला है, कहीं ना कहीं उसका आभास आपको होने लगेगा। और ईश्वर अपने नजदीक है, अपने ही अंदर है, आत्म साक्षात्कार की प्राप्ति भी होने बैठ जाएगी, ये चिन्ह बताता हुआ नजर आ रहा है। इस चिन्ह की जो नजर है वो फैलाव के ग्रह, यश के ग्रह सूर्य पे पड़ रही है, लेकिन अभी सूर्य ऊर्जा नहीं प्रोवाइड कर पा रहा है, जिससे इसके नजर जो दृष्टिगोचर ये हो रहा है उसका प्रभाव जीवन पर नहीं पड़ रहा है। उस रूप में अगर इसका प्रभाव पड़ता है तो मान, पद, प्रतिष्ठा और सम्मान की बहुत ज्यादा वृद्धि जीवन में हो जाएगी और लोग बहुत ज्यादा सम्मान की नजरों से देखने बैठ जाएंगे। एक नाम और यश और कीर्ति आपकी बन जाएगी, ये निश्चित है। सूर्य क्रिया द्वारा सूर्य को आपको ठीक करना है। अब आप देखेंगे यहाँ पे भी कुछ रेखाएं उभर कर आ रही हैं, ये मंगल की रेखाएं हैं, लेकिन अभी उदयमान स्थिति में है, अभी इनका परिणाम नहीं मिल रहा है। आगे आने वाले समय में कहीं ना कहीं आप ये देखिएगा, आपको बावन या तिरपनवें वर्ष में इसका सुंदर परिणाम मिलना शुरू हो जाएगा। बावन या तिरपनवें वर्ष में क्या होगा फिर? निश्चित रूप से दूसरों का सहयोग आपको बहुत अच्छे रूप में मिलेगा। जो नारायण की कृपा मैंने बताई है उस कृपा का फलादेश आपको मिलेगा। दूसरा ये इंगित कर रहा है कि आप में बहुत अच्छी प्रतिभा है, तीव्र बुद्धि है, उसका आप सुंदर प्रयोग कर पाएंगे। आपके अंदर सोचने समझने की शक्ति विशेष रूप से प्रकृति ने दी है, भगवान ने दी है, इसका आप फायदा उठाएंगे और ऐसा व्यक्तित्व तो उभर कर इस धरातल पे आएगा आपका कि एक बार यदि कोई निर्णय ले लेंगे, कोई डिसीजन ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे। इन रेखाओं की वजह से, इन लकीरों की वजह से आपका जो व्यक्तित्व है अपने आप में अच्छा खासा प्रभावशाली रहने वाला है।
और ये धन की रेखाएँ भी हैं, इन रेखाओं को अच्छा माना जाता है। जितना ये स्पष्ट होती जाती हैं, जितनी ये सुंदर होती जाती हैं, कहीं ना कहीं व्यक्ति को जमीन जायदाद से धन दिलाती हैं। कहीं ना कहीं व्यक्ति को नाव या बोट से जो है लाभ करवाती है। ऐसे लोगों का अगर कागज का उद्योग हो, लकड़ी का उद्योग हो, लकड़ी के उद्योग में तो सूर्य को भी मजबूत होना चाहिए, अन्यथा जो है लकड़ी के उद्योग में जो है नुकसान ही होता है, फायदा नहीं होता है। लेकिन अगर सूर्य भी ठीक है और ये रेखाएँ हैं और करियर और धन की रेखा भी स्पष्ट है, तो यकीन मानिएगा व्यक्ति धनपति होता है, अच्छा खासा धन कमाता है, धन के साथ यश और कीर्ति में वृद्धि होती है। तो रेखाएँ बहुत अच्छी हैं। यहाँ पे देखेंगे एक रेखा इस तरह से जाती हुई और बुध की तरफ निकल रही है। ये आपके अंदर व्यापारिक गुणों में बहुत ज़्यादा वृद्धि कर रही है। जितनी स्पष्ट होती जाएगी, सुंदर होती जाएगी, व्यापार के क्षेत्र में आप उतना उन्नति करते जाएँगे और कहीं ना कहीं उस उन्नति में विस्तार होता जाएगा, उन्नति का क्षेत्र बढ़ता जाएगा। लेकिन थोड़ा सा ध्यान रखें खान पान पे, रूटीन पे। अगर खान पान बहुत ज़्यादा असमय हो गया या इधर उधर का ज़्यादा हो गया तो पेट की तकलीफें भी ये देगा। तो इसके मामले में सजग रहने की आवश्यकता है आपको। एक रेखा यहाँ से निकल रही है, एक रेखा यहाँ से निकल रही है और यहाँ पे भी आप देखेंगे त्रिभुज बनता हुआ दिखाई दे रहा है, मनी ट्रायंगल। जब सूर्य और शनि भव्य अवस्था में आएगा तो ये मनी ट्रायंगल आपका एक्टिवेट हो जाएगा और निश्चित रूप से पैसा अच्छा कमाएँगे, खर्चे पे लगाम लगेगी। यहाँ पे वर्ग का साइन है, कहीं ना कहीं चंद्रमा का प्रभाव पड़ रहा है, धैर्यवान व्यक्तित्व रहेगा। यहाँ पे कहीं ना कहीं त्रिकोण का साइन बन रहा है, एक से ज्यादा स्रोतों से धन का आगमन होगा। यहाँ पे कहीं ना कहीं वर्ग का चिन्ह बन रहा है और सूर्य अगर भव्य हो जाता है तो सूर्य का सीधा प्रभाव पड़ेगा और वर्ग के चिन्ह का मतलब है मल्टीपल सिटी का व्यापारी होना, एक से ज्यादा शहरों में व्यक्ति का व्यापार फैलता है। ये इस प्रकार की चीजें यहाँ पे बताती है। यहाँ पे इस प्रकार से जो है अब थोड़ा सा देख लें, एक दो चीजों का ख्याल भी रखना है आपको। इसको मिटा लेता हूँ। बृहस्पति आपका शनि की तरफ बहुत ज्यादा भाग रहा है, ये ठीक नहीं है। जब ये पूरी तरह से शनि की तरफ भागता है तो परिवार को लेके व्यक्ति चिंता करता है, परिवार को लेके चिंताएँ रहती हैं, या तो पारिवारिक समस्याओं को ये जन्म देता है।
और खासकर जब कोई इस प्रकार की रेखा यहाँ की तरफ बढ़ रही हो और ये यहाँ पे कट रहा हो तो पारिवारिक समस्याएं निश्चित रूप से उभरेंगी या परिवार को लेकर चिंताएं बनेंगी, इसका द्योतक है ये। और मंगल का प्रभाव आ जाने के कारण दाम्पत्य जीवन का जो वास्तविक सुख है, उस सुख को भोगने में जो है पूरी तरह से जो है व्यक्ति उस सुख को, उस सुख का भोग नहीं कर पाता है। इस चीज की ओर ये दिखाता है। एक और बात है, हथेली में छोटी-छोटी गौण रेखाएं उभरती हुई दिखाई दे रही हैं, जन्म लेती हुई दिखाई देती हुई नजर आ रही है। इसका प्रभाव मन मस्तिष्क पे पड़ता है। मन में कहीं ना कहीं उलझन जब बनती है, कंफ्यूजन की स्थिति जब आने बैठ जाती है, तो ये रेखाएं जन्म लेती हैं। इसका प्रभाव जहाँ मन मस्तिष्क पे पड़ता है, वहीं आर्थिक क्षेत्र पे पड़ता है, सफलता के स्तर को थोड़ा घटाती हैं, रिश्तों पर पड़ता है, आपके सामाजिक जीवन पे पड़ता है, और आपकी जो डेवलपमेंट है, आपकी जो प्रोग्रेस है, उसको ये पूरी तरह से रोकने का कार्य करते हैं, सफलता के स्तर को घटाती है। तो एक प्राकृतिक क्रिया होती है, उसको करना जरूरी चाहिए होता है। यहाँ पे गुरु आपके साधारण भाव में बैठे हुए हैं और इस अवस्था में गुरु थोड़ी सी आपके अंदर साधारणता दे रहे हैं, सामान्य सा व्यक्तित्व देते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन हंसमुख स्वभाव रहेगा, दयालुता आपके अंदर बराबर रहेगी, परोपकार की भावना बहुत अच्छी रहेगी, आर्थिक पक्ष भी ठीक ठाक रहेगा। यश की प्राप्ति के लिए मन में बहुत ज्यादा झुकाव बना रहेगा, स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाले होंगे। निम्न मंगल उच्च मंगल पराक्रम देता हुआ दिखाई दे रहा है, एनर्जेटिक स्वभाव देता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से आपके व्हाट्सएप नंबर पे दे रहा हूं, विधिवत तरीके से करिएगा, यकीन मानिएगा जीवन में जादुई तरीके से सफलता मिलनी शुरू हो जाएगी। अगर आपने सही से कर लिए, जो विधि है उस विधि के अनुसार कर लिया। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।